Bull and bear market में अगर आपको हाई प्रोबेबिलिटी trading patterns को फाइंड आउट करना सीखना है तो ये वीडियो आपके लिए। Now you might be thinking कि यार मैं बिगनर हूँ, मुझे तो कुछ भी नहीं पता कि ट्रेडिंग क्या होती है, Trading Pattern क्या होती है, तो क्या मैं इसको आइडेंटिफाई कर पाऊंगा और क्या मैं उससे पैसा बना पाऊंगा? Don't worry, I am here to guide you step by step, एकदम ए टू जेड तक कि सारे trading patterns कब किसको यूज करना है, कहां पे यूज करना है, everything. I can assure you that you can trade the trading patterns like a pro. Sound interesting? Let's begin. So सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि यार ये Trading Pattern होता क्या है, ये candlestick Pattern होता क्या है। ओके, सो candlestick Pattern में आपने सुना हो तो देखो दो चीजें हैं, एक है candlestick, एक है पैटर्न। तो पहले बात करते हैं हम लोग candlestick की। सो गाइस, candlestick में चार पार्ट होते हैं, एक होता है ओपन, एक होता है हाई, एक होता है लो और एक होता है क्लोज। सारी candlestick में ये चार पार्ट होते हैं, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूँ कि ओपन, हाई, लो, क्लोज पता कैसे चलते हैं। देखो कोई कैंडल लेट से इस तरीके की है, सो ये उसका लो पॉइंट होगा, ये उसका हाई पॉइंट होगा, ये उसका क्लोज होगा और ये उसका ओपन होगा। हाई एंड लो तो सबको पता है, सबसे ऊपर वाला पॉइंट हाई होगा, सबसे नीचे वाला पॉइंट लो होगा। अब ये ओपन क्लोज का क्या पंगा होता है इसको समझो। देखो जब भी कोई ग्रीन कैंडल है तो उसका मतलब होता है कि स्टॉक जब ओपन हुआ उसके ऊपर जाकर क्लोज हुआ, मतलब प्राइस बढ़ा उसका, ठीक है। सो अगर आपका क्लोज ओपन से ऊपर होगा ना तब वो कैंडल ग्रीन होगी, या फिर आप ये भी बोल सकते हो कि हर ग्रीन कैंडल में आपका क्लोज ओपन से ऊपर होगा। सिमिलरली अगर एक ये रेड कैंडल हो, सो रेड कैंडल में हाई और लो तो सेम रहता है, बस इतना फर्क हो जाता है कि क्लोज नीचे आ जाता है, ओपन ऊपर चले जाता है। क्यों? Because red candle is a candle जिसमें स्टॉक का प्राइस नीचे आया, और अगर उसका प्राइस नीचे आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि उसका जो क्लोज है वो ओपन से नीचे होगा। अब शायद जो लोग बहुत बिगनर है वो ये सोच रहे होंगे कि यार ये क्या है, मतलब मैं बोल रहा हूँ ओपन हाई लो क्लोज, ये किस चीज का है, ये क्या ओपन हाई लो क्लोज है क्या ये? देखो क्या होता है, टाइम फ्रेम होते हैं मार्केट में अलग अलग। वन डे टाइम फ्रेम होता है, फाइव मिनट होता है, वन मिनट होता है, वन सेकेंड भी होता है। आपका जो मन करे आप उस टाइम फ्रेम पर देख सकते हो। सो, इसका मतलब मैं अभी आपको वन डे के हिसाब से बताता हूँ। देखो वन डे में क्या होता है, हमारी इंडियन स्टॉक मार्केट नाइन फिफ्टीन पर ओपन होती है एंड थ्री थर्टी पर क्लोज होती है। सो, जो भी प्राइस स्टॉक का नाइन फिफ्टीन पर होगा वो होगा उसका ओपन, जो भी प्राइस थ्री थर्टी पर होगा वो उसका होगा क्लोज। और इस टाइम के बीच में जो भी हाई होगा और जो भी लो होगा वो आप कहोगे कि उस कैंडल का हाई या लो है। अब आता है क्वेश्चन कि यार इसको रीड कैसे करें, क्या सारी ग्रीन कैंडल Bullish होती है कि क्या सारी रेड कैंडल बेरिश होती है? How to read it, कैसे पता करेंगे बायर कंट्रोल में है या सेलर कंट्रोल में है? अब उसको देखते हैं। देखो क्या होता है, सबसे पहली बात इसके लिए हम ये समझते हैं कि कौन सी कैंडल Bullish है एंड कौन सी कैंडल बेरिश है, because this is most important. हर बंदा इसको गलती करता है, उनको लगता है कि ग्रीन कैंडल सारी Bullish है, रेड कैंडल सारी बेरिश है, तो आप ये गलती मत करना। इसको समझते हैं। देखो क्या होता है, मैं आपको सबसे सिंपलेस्ट वे में बताता हूं। आप ऐसे याद कर लो कि एक Bullish कैंडल ग्रीन कैंडल नहीं होती। एक Bullish कैंडल वो कैंडल होती है which is closing near its high. So एक Bullish कैंडल वो कैंडल होती है जो अपने हाई के पास क्लोज होती है। एक बेरिश कैंडल रेड कैंडल नहीं होती, एक बेरिश कैंडल होती है which is closing near its low. और इन दो के अलावा एक तीसरी कैंडल भी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं डोजी। उसका मतलब होता है क्लोजिंग इन बिटवीन। ओके, अब Bullish का मतलब क्या होता है आपको पता है। Bullish का मतलब होता है that it is strength. Strength का मतलब होता है buyers are in control. Bearish का मतलब क्या होता है? वीकनेस। वीकनेस का क्या मतलब होता है? That sellers are in control. Doji का मतलब होता है कंफ्यूजन। कंफ्यूजन को आप कह सकते हो इनडिसीजन ऑल्सो, विच मीन्स कि वी आर नॉट 100% श्योर कि बायर कंट्रोल में है, सेलर कंट्रोल में है, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि right now the fight is going between the buyers and sellers, यार बहुत अच्छी फाइट हो रही है। ओके, अब मैं आपको बता रहा था कि Bullish कैंडल वो होती है जो अपने हाई के पास क्लोज होती है। सो गाइस सी, मान लो ये एक कैंडल है, ओके, सो इसका हाई एंड क्लोज सेम है, right. So this is a Bullish candle. आपको ओपन एंड लो को देखना ही नहीं है, सिर्फ हाई और क्लोज को देखो। मान लो ये एक कैंडल है, ये इसका हाई है, ये इसका क्लोज है, your close is near high, तो ये भी एक Bullish कैंडल है। अब मैंने आपको बोला था कि यार सारी ग्रीन कैंडल Bullish नहीं होती, तो मैं आपको दिखाता हूँ एक ऐसी कैंडल जो ग्रीन है बट Bullish नहीं है। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से एक कैंडल है इस तरीके की, तो ये इसका हाई है, ये इसका क्लोज है और ये इसका लो है। So it is actually closing near its low, it is not closing near its high. So in मतलब ग्रीन होने के बावजूद भी ये कैंडल बेरिश है। सिमिलरली अगर मैं रेड कैंडल की बात करूं, so this is a candle, for example this is low and this is close, so this is closing near its low. मैंने आपको क्या बोला था कि बेरिश कैंडल में आपको देखना है कि वो क्लोज होना चाहिए अपने लो के पास। It is closing near its low, so it is a bearish candle. Similarly I will show you a candle which is a red but it is bullish. For example there is a candle like this, this ये इसका क्लोज है, ये इसका हाई है, it is closing near its high, it is not closing near its low, right. So red candle होने के बावजूद भी ये कैंडल एक Bullish कैंडल है। सिमिलरली डोजी कैंडल का कलर रेड भी हो सकता है, ग्रीन भी हो सकता है। Any candle like this, because this is high, this is low, this is closing in between. We are not sure कि वो हाई के पास क्लोज हो रहा है या वो लो के पास क्लोज हो रहा है। So if any candle is closing in between, so it is a doji. अब आई गेस आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। नाउ इसमें सेलर का कंट्रोल, सेलिंग का प्रेशर, बाइंग का प्रेशर, ये कैसे देखते हैं? इस चीज के लिए हमको देखनी होती है विक्स। अब क्या होता है, हर कैंडल में दो पार्ट होते हैं। एक तो होता है ये वाला पार्ट जिसको हम लोग बोलते हैं बॉडी, एक होता है ये ऊपर और नीचे वाला पार्ट जिसको हम लोग बोलते हैं विक। सो विक आपको बताता है कि एक कैंडल में बाइंग प्रेशर कितना है, सेलिंग प्रेशर कितना है। ओके, एक तो यहाँ पर आपने सिंपल वे में देख लिया कि यार कैंडल हाई के पास क्लोज हो रहा है, लो के पास क्लोज हो रहा है, बिटवीन में क्लोज हो रहा है। उसके बाद आपको देखना है कि उसके विक कितनी है। For example let's say there is a candle like this, कलर को छोड़ दो, ग्रीन और रेड हो एक ही बात है। ओके, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये लोअर विक है, तो ये लोअर विक बेसिकली आपको बायर का कंट्रोल दिखाती है कि यहाँ पर बायर का कंट्रोल है। सिमिलरली लेट से एक कैंडल इस तरीके की है, यहाँ पर आपको अपर विक दिखी, इसका मतलब ये है सेलर कंट्रोल। सिमिलरली आपको कोई कैंडल दिखी विच इज डोजी, यहाँ पर ये सेलिंग का कंट्रोल है, ये बाइंग का कंट्रोल है। आप इनको सेलिंग प्रेशर और बाइंग प्रेशर भी बोल सकते हो, राइट। तो यहाँ पर सेलिंग और बाइंग का कंट्रोल है दोनों तरफ, तभी हम यहाँ पर कंफ्यूज हैं कि whether the buyer are in control और the seller are in control. Okay, तो इसमें क्या हुआ अब एग्जैक्टली, अब मैं आपको थोड़ा सा और अंदर घुस के बताता हूँ ताकि हम जो candlestick Pattern आएंगे उसको आप एकदम इजी और एकदम परफेक्ट वे में समझ के एकदम उसमें pro होकर मार्केट में पैसे कमा पाओ। देखो क्या होता है, हमारी जो स्टॉक मार्केट है ना वो कंप्लीटली डिमांड एंड सप्लाई पे काम करती है। क्या होता है, मान लो स्टॉक का प्राइस 2000 है, अगर बायर और सेलर उस प्राइस में खरीदने और बेचने को तैयार है तो स्टॉक का प्राइस 2000 ही रहेगा। बट मान लो कि कोई भी बायर इसको 2000 में नहीं खरीदना चाहता तो क्या होगा, बायर कहेगा कि यार मेरे को 2000 में नहीं चाहिए, मुझे 1999 में चाहिए। ओके, बायर ने कहा कि मुझे नहीं खरीदना, मतलब डिमांड कम हो गई। ओके, अब कोई सेलर अगर तैयार हो गया उसको 1999 पर बेचने के लिए तो इस स्टॉक का प्राइस 2000 से उठ के 1999 पर आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से होता है। अब क्या होता है, मान लो नौ नाइन फिफ्टीन पर जब मार्केट ओपन हुई तो स्टॉक का प्राइस 2000 था, राइट। तो उस टाइम पर बायर ने कहा हमको नहीं खरीदना, नहीं खरीदना, whatever can be the reason, price ऊपर और नीचे डिमांड और सप्लाई की वजह से ही जाता है। ओके, उसके बाद स्टॉक का प्राइस नीचे गया। ओके, बिकॉज नीचे क्यों गया, बिकॉज या तो आप कह सकते हो कि बायर ने कहा हमको नहीं खरीदना, 1999 पर भी नहीं खरीदना, 1996 पर भी नहीं खरीदना, ऐसे करते करते नीचे चला गया। या फिर आप ये भी बोल सकते हो कि सेलर ने कहा कि कोई बात नहीं यार, 2000 का प्राइस है, मुझे बेचना है, तू मेरे से एक रुपये सस्ते में ले ले। ठीक है, फिर क्या हुआ, इस पॉइंट पर लेट से बायर को लगा कि यार अभी स्टॉक का प्राइस ठीक है, अब मुझे इसको लेना चाहिए, तो वहां पर उन्होंने खरीदना चालू करा और लेट से स्टॉक को ले गए 2100 तक। रीजन कैन बी एनीथिंग, कोई न्यूज़, कुछ भी हो सकता है रीजन, किसी हेज फंड को बाय करना है, किसी बड़े प्लेयर को बाय करना है, कुछ भी हो, चार्ट पर आपको सब दिखेगा। ठीक है, उसके बाद सपोज यहाँ पर सेलर आ गए कि नहीं यार अब हम इससे ऊपर तो नहीं जाने देंगे प्राइस को, अब हम बेचेंगे, नीचे आ जाओ, बिकॉज सेलर्स को लगा कि हाँ यार ये वाला प्राइस ठीक है। या फिर आप ये भी कह सकते हो कि बायर को लगा कि यार अब ये बहुत ज़्यादा महंगा हो रहा है, मुझे इससे महंगा नहीं लेना। ओके, तो ये नीचे आया, लेट से यहाँ पर क्लोज हो गया एट 2050। सो कैंडल आपकी एक इस तरीके की बन जाएगी। सो इसमें एग्जैक्टली क्या हुआ है, इसमें एग्जैक्टली ये हुआ है कि स्टॉक यहाँ पर ओपन हुआ, नीचे गया, ऊपर गया और नीचे आया। सो आपको दिख रहा है कि जो ये वाला एरिया है यहाँ पर बाइंग का प्रेशर था। सो दिस इज हाउ आपको candlestick रीड करनी है, और अभी सिर्फ बेसिक बताया है तो वीडियो को बंद मत करना, पूरा समझेंगे। अब हम समझते हैं कि अगर हम कैंडल्स को मिक्स कर दें तो क्या होगा। ओके, और मिक्स करने से पहले मैं आपको इसका एक आधा एग्जाम्पल जाकर दिखाता हूँ। जैसे लेट से मैं वन डे का टाइम फ्रेम खोल लेता हूँ, यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन सी कैंडल Bullish है एंड कौन सी कैंडल बेरिश है।
ओके, अगर आप यहाँ पर देखोगे so this is a candle which is closing near its low, so it is a bearish candle, right. उसके बाद ये नीचे आता रहा, राइट। आफ्टर दैट अगर आप देखो यहाँ पर भी this is a candle which is closing near its low, ये नीचे आता रहा, right. But the question is, काफी बार ऐसा भी है कि ये वाली जैसे कैंडल है, it is also closing near its low, but उसके बाद नीचे नहीं आया। सो हमको ये भी तो फाइंड आउट करना है ना कि candlestick को यूज करना है, ओके, बट कहाँ पर करना है, राइट, इसको भी समझेंगे, ठीक है। तो अब मैं आता हूँ अपने अगले पार्ट पर कि आप candlestick को कंबाइन कैसे कर सकते हो। ओके, बहुत ईजी है। देखो मान लो आपकी कोई ग्रीन कैंडल है इस तरीके की, इसका प्राइस 2100 है, हाई, क्लोज 2050 है, लो 2000 है, सॉरी लो, लो 1950 है एंड आपका ओपन 2000 था। लेट्स से अगली कैंडल बनी, नेक्स्ट कैंडल वो है कुछ, अ, लेट्स से रेड कलर की, वो है इस तरीके की, इसका लो है 1900, क्लोज है लेट्स से 1970, ओपन है लेट्स से 2000 ही एंड हाई है लेट्स से 2070। ओके, अब अगर हमको इन दोनों को कंबाइन करना है, सो गाइज मान लो ये वन डे की कैंडल है, ये भी वन डे कैंडल है। अब अगर आपको एक टू डे की कैंडल बनानी है, I am trying to explain you कि आप इन दोनों को साथ में कैसे पढ़ोगे, तो आपको क्या देखना है। देखो वन डे के अकॉर्डिंग ओपन क्या था, वन डे के अकॉर्डिंग ओपन था 2000, राइट। हाई क्या था दोनों दिन के अकॉर्डिंग, आप हाई तो दोनों दिन का देखोगे ना, 2100। लो क्या था दोनों दिन का, 1900। और सेकंड डे का क्लोजिंग क्या था, बिकॉज अब ये ओपन हुआ एक दिन पहले 9:15 पर and you are trying to make a candle कि अगले दिन क्लोज हुआ 3:30 पर। सो ओपन इस दिन का लेंगे, क्लोज अगली कैंडल का लेंगे, हाई और लो आप दोनों कैंडल में देखोगे कि सबसे ऊपर और सबसे नीचे क्या है। ओके, सो अब आपकी कैंडल किस तरीके की बनेगी, आपकी कैंडल बनेगी इस तरीके की। सो अगर आपने इन दोनों कैंडल को कंबाइन करा सो आपका आंसर निकला डोजी, कि वी आर कंफ्यूज कि मार्केट में क्या हो रहा है, right. So this is how you can combine two candles and figure out कि एक्चुअली में मार्केट में हो क्या रहा है। I will show you example. Let's say आप इसी स्टॉक में देख लो, ओके, जैसे अगर आप यहाँ पर देखो तो ये एक Bullish कैंडल है, राइट, और ये एक बेयरिश कैंडल है। अगर आप इन दोनों को कंबाइन कर लोगे जैसे मैंने आपको बताया तो ये डोजी बनेगी। तो इससे आपको पता चल गया कि यार मार्केट अभी Bullish नहीं है, मार्केट एक्चुअली में डोजी है। ये आपका बेवकूफ बना रहे हैं चार्ट में एक Bullish और एक बेयरिश कैंडल दिखाकर, एक्चुअली में वो एक डोजी है, ठीक है। अब लेट्स से इसके साथ ये थर्ड कैंडल भी बन गया। अगर आप इन तीनों कैंडल को कंबाइन कर दोगे तो आपको पता चल रहा है कि मार्केट एक्चुअली में Bullish बेयरिश बेयरिश नहीं है, मार्केट एक्चुअली में कंप्लीटली बेयरिश है। वाई? बिकॉज अगर आपने तीनों कैंडल को कंबाइन करा तो उसका आंसर आ रहा है bearish, right. So I hope it is clear. Clear ना हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, आई विल आंसर यू, पक्का प्रॉफिटेबल करके छोड़ूँगा, ठीक है।
अब अब आगे चलने से पहले मैं आपको बताता हूं कि आपको इन Patterns को कैसे ट्रेड नहीं करना। ट्रेड करना है वो तो अभी हमें और भी सीखना है। ये वीडियो लंबी होगी क्योंकि इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, छोटी वीडियोस में ना सीखने को नहीं मिलता, ये प्रॉब्लम है, ठीक है। अब देखो आपको ट्रेड कब नहीं करना मैं आपको ये बताता हूँ। देखो पहली चीज तो आपको हमेशा अपने ट्रेंड के साथ ट्रेड करना है, always trade with the trend. Trend कैसे आइडेंटिफाई करना है मैंने इस पे वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, आप उसको जाकर देख लेना। सेकंड, आपको ट्रेड करना है हमेशा सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन्स के पास, ठीक है। एक रूल को याद रखना, मैं हमेशा बोलता हूं, if you want to buy either buy it at a support और buy it after the resistance is break, ठीक है। तो अगर लेट से यहां पर मैं लेवल ड्रॉ करूं, राइट, ये सपोर्ट है। अगर आपको बाय करना है ना, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कोई Bullish कैंडल बने तो आप यहाँ पर बाय कर लो। जैसे this candle is a Bullish, यहाँ पर बाय नहीं करना है, आपको करना है if it is making near the support zone. यहाँ पर ये Bullish बनी, अब यहाँ पर बाय करो, सी दिस, आपने प्रॉफिट करा। सिमिलरली अगर आपको सेल करना है, always remember either sell it at the resistance और sell it when the support has been break. अब अगर आप यहां पर देखो तो ये आपका एक सपोर्ट जोन है, राइट, और ये रेजिस्टेंस है। या तो इधर सेल करो जब ये रेजिस्टेंस पर है, या फिर सेल करो जब ये सपोर्ट ब्रेक हो चुका है। ऐसा नहीं है कि आपको इससे दूर यहाँ पर कोई बेरिश कैंडल मिली आप इधर भी सेल कर रहे हो, ओके। अब मैं आता हूँ candlestick Patterns पर, बिकॉज अब आपको basics पता है, अब आपको ये पता है कैंडल क्या होती है, अब आपको ये पता है कैंडल एक्चुअली में बताती क्या है। अब हम समझते हैं कि candlestick Patterns कौन से होते हैं। So let's start with Bullish engulfing. तो इंगल्फिंग पैटर्न क्या होता है? देखो इंगल्फिंग पैटर्न एक ऐसा पैटर्न होता है जिसमें एक कैंडल अपनी प्रीवियस कैंडल को 100% इनगल्फ कर लेती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो कि एक प्रीवियस कैंडल आपकी रेड कलर की इस तरीके से है और उससे अगली कैंडल ग्रीन बनती है इस तरीके की। सो आपकी इस ग्रीन कैंडल ने इस रेड कैंडल को पूरे तरीके से इनगल्फ कर लिया है। सो इसको हम लोग बोलते हैं Bullish इंगल्फिंग, और ये आपका टू कैंडल पैटर्न होता है, ठीक है। बहुत यूजफुल होता है। अगर ये पैटर्न आपने देख लिया कि ट्रेंड आपके साथ है, आपने देख लिया कि स्टॉक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पर है, और आपने वो वाला रूल फॉलो करा जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर आपको बाय करना है सपोर्ट के पास करो या रेजिस्टेंस के ब्रेक पर करो, और उस टाइम पर आपको ऐसा कोई पैटर्न दिख रहा है तो वहां पर आप लॉन्ग कर सकते हो। अभी मैं आपको पैटर्न समझा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको इन सबके एग्जाम्पल्स भी बताऊंगा, okay. So don't worry about that. Similarly एक ये Bullish इंगल्फिंग है तो एक Bearish इंगल्फिंग भी होता है। उसमें क्या होता है, लेट्स से पहली एक ग्रीन कैंडल है, उसके बाद एक कैंडल बनी जिसने इस ग्रीन कैंडल को पूरे तरीके से इनगल्फ कर लिया। सो ये आपका हो गया Bearish engulfing pattern. Okay, और लॉजिक इसका क्या है? सिंपल लॉजिक है, अगर मैं आपको समझाऊं, स्टॉक इस दिन ऊपर गया, अगले दिन नीचे आ गया, राइट। सो ये जो एरिया है ये आपका बन गया सेलिंग प्रेशर। ये मैंने कैसे रीड करा, जैसे अभी मैंने आपको समझाया था कि आप दो कैंडल को कंबाइन करके रीड कर सकते हो, सो उसी तरीके से अगर आप इसको रीड करोगे तो यहाँ पर आपकी एक बेरिश कैंडल बनेगी। एक आप एक बार आपको जाकर दिखा देता हूँ स्टॉक में ऐसा कोई पैटर्न जो बन रहा हो। So I open a one day time frame. So guys अगर आप यहाँ पर देखो, सो ये आपका एक Bullish इनगल्फिंग पैटर्न बन रहा है और ये Bullish इनगल्फिंग आपका सपोर्ट के पास बन रहा है, राइट। अगर आपने यहाँ पर एंट्री ली होती तो आप ये वाला मूव कैप्चर कर सकते थे using the Bullish engulfing pattern. Similarly अगर मैं आपको बेरिश इनगल्फिंग दिखाऊं, so this is a point जब आपका एक बेरिश इनगल्फिंग पैटर्न बन रहा है, राइट। अभी आप ऑब्वियसली यहाँ पर सेल ना करते, बट स्टिल उसके बाद आप देखो तो एक मार्केट में डाउन मूव आया। अब मैं आता हूँ अपने अगले पैटर्न पर। So the next pattern is a simple hammer pattern. जैसे ये आपका टू कैंडल का पैटर्न था, hammer is a one candle pattern. Hammer बोलते हैं कि अगर आपको दिख रहा है कि कोई ऐसी कैंडल बन रही है तो उसको हम लोग हैमर बोलते हैं। अगर मैं आपको बताऊं सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट Bullish कैंडल कौन सी होती है तो अकॉर्डिंग टू मी वो हैमर होती है। और इसमें एक चीज़ याद रखना कि जो लोअर विक है it should be three times than the body. अगर ऐसी आपको कोई कैंडल मिल रही है तो that is a very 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 strong candle. Similarly एक इन्वर्टेड हैमर बोलते हैं, उसमें क्या होता है कि जो अपर विक होती है that is three times than the body. Okay, so for obvious reason this is a Bullish pattern and this is a bearish pattern. इसका एक एग्जांपल देखें, इसी स्टॉक में चला जाता हूँ। सो अगर आप इस कैंडल को देखो, so this is a hammer pattern, right, because the wick on the lower side is three times than the body plus the pattern is making near the support point. अगर आपने यहाँ पर बाय करा होता looking at this, you could have captured this trade. अब मैं आपको अगला पैटर्न समझाता हूँ जिसको बोलते हैं morning star and evening star. Morning star क्या होता है, देखो पहले बनती है एक आपकी रेड कैंडल, फिर आपकी बनती है एक डोजी, डोजी आपकी रेड भी हो सकती है ग्रीन भी हो सकती है, और फिर आपकी बनती है एक Bullish कैंडल, राइट। सो इस तरीके के पैटर्न को बोलते हैं मॉर्निंग स्टार, कि स्टॉक नीचे आया, लड़ाई हुई एंड then ऊपर चला गया, राइट। सिमिलरली इवनिंग स्टार बोलते हैं कि पहली आपकी बनी Bullish कैंडल, उसके बाद बनी एक डोजी और उसके बाद आपकी बनी बेरिश कैंडल, राइट। इसका मतलब क्या है कि स्टॉक ऊपर गया, लड़ाई हुई और फिर नीचे आ गया। सो, अगर आपको ऐसा कोई कैंडल भी मिल रहा है किसी सपोर्ट पर या रेजिस्टेंस पर, so that is a point जब आप लोग ट्रेड कर सकते हो। Okay, and this is a Bullish pattern obviously and this is a Bearish candle. And things to note, जो हमारा इनगल्फिंग पैटर्न था उसमें दो कैंडल का यूज था, जो हमारा हैमर था उसमें एक कैंडल का यूज था, और जो हमारा मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार था उसमें तीन कैंडल का यूज था। एंड सरप्राइजिंगली अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो तीनों कैंडल है, अगर आपको मिक्स करना आता है कैंडल को, जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले समझाया था, तो इन तीनों का मतलब एक ही है। कैसे दिखाता हूँ। जैसे हैमर तो आपने देख लिया, इस तरीके की कैंडल है। अगर आप Bullish एनगल्फिंग की बात करो, राइट, सो Bullish एनगल्फिंग में क्या हो रहा है, देखो ये आपका ओपनिंग पॉइंट है, राइट, ये आपका क्लोजिंग होगा, ये आपका हाई होगा और ये आपका लो होगा। सो आपकी कैंडल किस तरीके की बनी, आपकी कैंडल हैमर बनी। अगर आप इसकी बात करो, ये आपका ओपनिंग पॉइंट है, ये आपका लो पॉइंट है, ये आपका क्लोजिंग पॉइंट है और ये आपका हाई पॉइंट है। आपकी कैंडल किस तरीके की बनी, हैमर। तो घूम फिराकर जितने भी candlestick Pattern है वो कंबाइन होकर एक ही कैंडल बनेगी, और वो एक कैंडल अगर Bullish होगी आपको Bullish ट्रेड करना है, बेरिश होगी आपको बेरिश ट्रेड करना है, और डोजी है तो उसको अवॉइड करना है। अब देखो इसके अलावा हजारों पैटर्न हो रहे हैं, बट क्या हमको पैसे कमाने के लिए सबको रटना, सबको समझना जरूरी है? बिल्कुल भी नहीं। आप इन तीन पैटर्न से एक चार्ट में कहीं पर भी ट्रेड कर सकते हो and you can make money. तो अब हम देखते हैं एग्जाम्पल सारे Patterns का और देखते हैं, समझते हैं कि आपको कहाँ पर ट्रेड लेना है, कैसे ट्रेड लेना है, कब ट्रेड लेना है और क्यों ट्रेड लेना है। अब मजा आएगा। सो, मैं कोई भी स्टॉक खोल लेता हूँ। जैसे अगर मैं सबसे पहले हम देखते हैं टाइटन में मैं देख रहा था तो टाइटन में ओपन करता हूँ, राइट। सो गाइज ये मैंने टाइटन का चार्ट ओपन कर लिया। अब आपको सबसे पहले तो इसमें लेवल्स मार्क करनी है। देखो अगर मैं support and resistance level draw करूँ, एक तो मेरे को दिख रहा है ये सपोर्ट है, राइट, एक मेरे को दिख रहा है ये रेजिस्टेंस है, राइट। थोड़े छोटे रेजिस्टेंस देखूँ तो ये सपोर्ट है, एक ये छोटा सा रेजिस्टेंस है, right. Step one. Second step मेरा था कि if you want to buy, always buy near the support और at the break of the resistance. If you want to sell, always sell at the resistance और at the break of a support. इसको याद रखना, बहुत सुखी रहोगे। अब हम इसमें ये वाला रूल जाकर समझते हैं और देखते हैं कि हमको कहां पर कौन सा पैटर्न मिला। I am talking only about three pattern. पहला इनगल्फिंग, दूसरा हैमर और तीसरा मॉर्निंग स्टार या फिर इवनिंग स्टार, ठीक है। सो अगर आप यहां पर देखो, so guys do you think this is a evening star pattern? पहली कैंडल Bullish है, राइट, सेकंड डोजी है, राइट, एंड थर्ड बेरिश है, राइट। अगर आप यहाँ पर सेल करते, यहाँ का स्टॉप लॉस लगाते और इधर तक का टारगेट रखते, so you could have captured this trade. Risk reward के टर्म्स में बात करूं सो आपका ट्रेड का रिस्क रिवॉर्ड होता है three one is to three point six. One is to three point six का सिंपल सा मतलब है कि अगर आपने टेन थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क लिया है तो आपका प्रॉफिट होगा थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का, बिकॉज यहाँ पर थ्री पॉइंट सिक्स है, राइट। अब और देखते हैं गाइस, अगर मैं इधर की बात करूं कि जब ये स्टॉक वापसी से सपोर्ट पर आया, क्या ये हैमर है? सोचो, थोड़ा सोचो, नहीं है, ये हैमर नहीं है। ये हैमर है बट जो सा हैमर हम ढूंढ रहे हैं वो नहीं है। What, what kind of hammer I am looking for? I am looking for कि लोअर साइड पे जो विक हो वो थ्री टाइम्स हो देन द बॉडी, एंड यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो आप यहाँ पर ट्रेड मत करो, सारे ट्रेड आप कैप्चर नहीं कर सकते। Okay, let's see more example guys. अगर आप यहाँ पर आओ तो अब यहाँ पर जो पैटर्न बन रहा है वो चार पांच कैंडल का बन रहा है, बेसिकली चार कैंडल का बन रहा है, राइट। हमने ये सीखा था इवनिंग स्टार में कि पहले एक Bullish कैंडल होगी, फिर एक डोजी होगी, फिर एक बेरिश कैंडल होगी। गाइस अगर बीच में एक डोजी की जगह दो डोजी आ जाएगी ना तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिकॉज ये मार्केट है, ये मैथ्स नहीं है, ट्रिग्नोमेट्री नहीं है कि इसको रट लिया और बात खत्म हो गई। ये वो हम सब्जेक्ट नहीं पढ़ रहे बचपन में जो हम स्कूल में पढ़ते थे। आपको लॉजिक समझना है। लॉजिक क्या था इस पैटर्न का? लॉजिक ये था कि पहले एक Bullish कैंडल बनी, फिर डोजी बनी, डोजी का मतलब होता है एक फाइट हुई, फिर एक बेरिश कैंडल बनी, राइट। अब यहाँ पर क्या हुआ, इस एग्जाम्पल में क्या हुआ, हमने रेजिस्टेंस ऑलरेडी मार्क करा हुआ था, एक Bullish कैंडल बनी और एक और दो बेर, दो डोजी बनी और उसके बाद एक और बेरिश कैंडल बनी। अगर आप इसके लो के नीचे सेल करते, ऊपर का स्टॉप लॉस रखते, यहाँ तक का टारगेट रखते, सो आपने ये मूव इजीली कैप्चर कर लिया और यहाँ पर भी आपका risk reward was really good. अब मैं बात करता हूँ उन लोगों की जो थोड़े और छोटे ट्रेड्स लेना चाहते हैं और छोटे टाइम फ्रेम पर लेना चाहते हैं। सो गाइस अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इधर आपको कोई भी ट्रेड नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? बिकॉज ना तो कोई हैमर थी, ना कोई बेरिश एनगल्फिंग थी और ना ही कोई मॉर्निंग इवनिंग स्टार था, राइट। उसके बाद अगर मैं समझूं तो इधर इधर, राइट, नो ट्रेड, यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं मिला। It's okay because we can not capture every trade in the market. But अगर आप यहाँ पर देखो Bullish, डोजी, बेरिश, अगर आपने यहाँ पर सेल करा होता यहाँ का stop loss, you could have captured this trade because this is which pattern, this is evening star. अब ये तो एक एग्जाम, एक चार्ट में मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया। अब हम और कोई चार्ट खोलते हैं। लेट से मैं खोल लेता हूँ ये वाला स्टॉक। सबसे पहला स्टेप, आप इस पर सपोर्ट रेजिस्टेंस बना लो, राइट। सो एक तो मुझे सपोर्ट ये दिख रहा है, एक मेरे को ये दिख रहा है, एक मेरे को ये दिख रहा है छोटा सा, इसको एक्सटेंड कर देते हैं, राइट। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि हमको कहाँ का ट्रेड मिला, राइट। सो सबसे पहले तो आप गाइस यहीं पर देख सकते हो, this is a hammer, 100% this is a hammer because the wick on the lower side is 3 times than the body. अब इस पर हाई पे एंटर करो, लो का स्टॉप लॉस रखो, यहाँ तक का ट्रेड कैप्चर करो, राइट। आफ्टर दैट कोई ट्रेड नहीं मिला, इधर भी नहीं मिला, इधर this is bearish, this is doji and this is the bullish candle. अब यहाँ पर एंटर करो, पहला resistance which is this point, यहाँ तक का टारगेट रखो, आपको ये ट्रेड भी मिला, राइट। उसके बाद आप और ऊपर चले जाओ, let's see, let's see, see guys this candle, this is a hammer, wick on the lower side is 3 time than the body. आप इसके हाई पर एंटर करो, लो का स्टॉप लॉस रखो, यहाँ तक का ट्रेड कैप्चर करो। Again this is a resistance level. अगर आप इधर देखो, this is a evening star, bullish candle, then a doji, then a bearish. अगर आप इसके लो पर सेल करो, हाई का स्टॉप लॉस रखो, आप इस, इस मूव को कैप्चर कर सकते हो, राइट। सो इन शॉर्ट आपको रूल फॉलो करना है। आपका रूल क्या है? आपका रूल है आपको पहले सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल बनाना है। सबसे पहले आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल बनाना है। And I know I am repeating it again and again, but it is very important कि always buy either near the support और at a break of resistance, always sell at the resistance और at a break of a support. इस रूल को याद रखना। सिर्फ candlestick Pattern को भी सीख लोगे, believe me you will be able to make some money out of the market. अब हमको ना Bullish engulfing और Bearish engulfing का कोई अभी तक एग्जाम्पल नहीं मिला, सो मैं स्पेशली उसी को ढूंढता हूँ, उसी का कोई एग्जाम्पल आपको दिखाता हूँ ताकि आपको समझ आए कि आप उस पैटर्न पर भी कैसे ट्रेड कर सकते हो। सो गाइस अगर मैं इधर देखूँ तो ये एक सपोर्ट लेवल है, सबको पता है। अगर मैं इधर बात करूँ इस कैंडल की, so this is a bullish engulfing pattern. अगर आप यहाँ पर एंटर करते हो, यहाँ का स्टॉप लॉस लगाते हो, यहाँ तक का टारगेट आप इजीली कैप्चर कर सकते हो, right. सो वन इज टू टू का ट्रेड आपको यहाँ पर भी मिला। लेट्स सी मोर एग्जाम्पल। अब कोई और स्टॉक में जाकर देखते हैं। Let's see, I am opening Tata Motors. I remember one time I took a trade in Tata Motors in 2020, तो मैं उसी को जाकर दिखाता हूँ वो इनगल्फिंग पैटर्न। सो गाइस अगर आप यहाँ पर देखोगे, so this is the engulfing pattern, right. And as I told you, always buy at a support और एट अ ब्रेक ऑफ रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर this is a resistance, right. ये रेजिस्टेंस यहाँ पर ब्रेक हुआ और उसके बाद ये Bullish engulfing का पैटर्न बना। अगर आप यहाँ पर एंटर करो, यहाँ का स्टॉप लॉस रखो, तो आप इस मूव को एक इजीली कैप्चर कर सकते हो। So this is all for this video. And मैंने कुछ टाइम पहले एक स्विंग ट्रेडिंग पर स्ट्रैटेजी बनाई थी, तो अगर आपको वो भी समझनी है ना तो आप इस वीडियो को जाकर देख लेना, आपका बहुत बेनिफिट होगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट बेल आइकन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लो। And remember every Wednesday and every Saturday एक नई वीडियो लेकर आऊंगा on the YouTube. Thank you so much.